दोस्तों, अगर आपके पास SBI bank पर खाता है और आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है, लेकिन आप चलाना चाहते हैं phonepay, तो दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से phonepay को चला सकते हैं। दोस्तों SBI bank के तरफ से एक नया फीचर्स जोड़ दिया गया है, जो कि आप phonepay आप Aadhar card से चला सकते हैं। इस वीडियो पर आपको लाइव प्रूफ दिखाएंगे, तो दोस्तों आपको इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। दोस्तों कुछ दिन पहले जिन लोगों के पास एटीएम कार्ड रहता था उन्हीं लोग गूगल पे, phonepay, पेटीएम चलाते थे, लेकिन SBI bank में एक नया अपडेट आया है, जो कि अब यहां पर आपको Aadhar card से phonepay बना सकते हैं। अगर आपके पास SBI bank पर खाता है और गूगल पे, phonepay, पेटीएम पर दोस्तों अकाउंट बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल फोन में phoneppe एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। phoneppe ओपन करने के बाद दोस्तों मोबाइल नंबर डालकर लॉगिन कर लेंगे और सबसे पहले यहां पर आपको बैंक अकाउंट को लिंक करना होता है। तो यहां पर आप देख पा रहे ऐड एड्रेस के बगल में यहां पर आपको प्रोफाइल दिखेगा, यहां पर क्लिक करना है। और यहां पर देख पा रहे पेमेंट मेथड के नीचे आएंगे तो यहां पर आपको बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। और यहां पर आपको जो बैंक होगा यहां पर दिखेगा, अगर आपको पहले से बैंक ऐड होगा तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा। अगर नया बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं तो यहां पर देख पा रहे नीचे ऐड न्यू बैंक अकाउंट, यहां पर आपको क्लिक करना है। और यहां पर जो आपका बैंक होगा यहां पर आप अपना बैंक को सेलेक्ट करेंगे। मेरे पास SBI bank है तो यहां पर हम क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद यहां पर बैंक ऐड हो जाएगा। बैंक ऐड होने के बाद दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे आपको यहां पर पिन बनाने के लिए रीसेट पिन या फिर आपके पास सेट पिन का ऑप्शन मिलेगा, तो यहीं पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे हैं आपके पास डेबिट कार्ड का ऑप्शन मिल रहा होगा, लेकिन आपको एक तरीका बताएंगे जो कि यहां पर आपको Aadhar card से upi pin बनेगा। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन में पेटीएम अकाउंट को ओपन कर लेंगे, क्योंकि पेटीएम अकाउंट में ही दोस्तों यहाँ पर Aadhar card का फैसिलिटी मिला है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं मेरे पास SBI bank है, यहाँ पर क्लिक करते हैं। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हैं सेटिंग, यहाँ पर क्लिक करते हैं। और यहाँ पर देख पा रहे हैं मेरे पास जितना भी बैंक ऐड है यहाँ पर दिखाई देगा। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं चेंज पिन, यहाँ पर क्लिक करते हैं। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर दे रहा होगा आपको Aadhar card और यहाँ पर दे रहा होगा आपको डेबिट कार्ड। और यहाँ पर देख पा रहे हैं ऊपर में SBI bank और यहाँ पर मेरा अकाउंट नंबर भी शो कर रहा होगा। अगर दोस्तों आपको phonepay में ऑप्शन नहीं दे रहा है तो दोस्तों आप पेटीएम पर ट्राई कीजिए, यहाँ पर आपको दोस्तों Aadhar card का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर दोस्तों आपके पास एटीएम कार्ड है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है तो यहाँ पर आपको Aadhar card के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, यहाँ पर आपको इस बॉक्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों बस आपको बस आपको Aadhar card नंबर डालना है और यहाँ पर आपको upi pin बन जाएगा। तो दोस्तों मेरे पास डेबिट कार्ड है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर डेबिट कार्ड के ऊपर क्लिक करते हैं अगर दोस्तों आपके पास डेबिट कार्ड नहीं है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। प्रोसीड में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि आपको Aadhar card से मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है, इसलिए पहले सबसे पहले आप अपडेट कीजिए Aadhar card से मोबाइल नंबर। अगर आपको SBI bank से मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है और उसी नंबर आपको Aadhar card से रजिस्टर्ड है तो यहाँ पर आपको बन जाएगा। दोस्तों आप इस वीडियो को देखकर समझ गए होंगे कि SBI bank के कैसे आपको Aadhar card से यूपीआई पिन को बनाना है, किस एप्लीकेशन पर वर्क कर रहा है, किस एप्लीकेशन पर नहीं, आपको यहाँ पर पता हो गया होगा। अगर आपको किसी भी प्रकार का दिक्कत है, मन में सवाल है तो दोस्तों आप नीचे कमेंट में मुझे बता सकते हैं। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।